दोस्तो 25 जून को एक कॉमेट हमारी धर्ती की बहुत करीब से गुजरने वाला है दोस्तो कॉमेट को हिंदी में दून के तू कहते हैं दोस्तो वेगनिकों के अनुसार यहा कॉमेट लगभग डाई किलोमेटर बड़ा है दोस्तो वीडियो शूर होने से पहले में आपको बता दोग हमारा चैनल पर आपको स्पेस एंड एस्ट्रोइड से रिलेटेड न्यूज मिलेगी आप भी एक स्पेस लवर हो तो हमारे चैनल को सस्क्राइब करके बेल आकन को प्रेस करना बिल्कूल न भूले दोस्तो हमारे एक स्पेस्क्राइबर ने कमेंट किया था कि यह खबर फेक है तो उन्हें मैं बता देना चाहता हूँ प्रेप्टिकली गूगल पर सर्च करके बता देते हैं अगर इस कामेट एंके को आप Google पर सर्च करते हैं कॉमेट एंके लिग कर तो यहाँ पर आप देख सकते हैं किस तरह से आपके सामने रिजल्ट आएगा दोस्तों आपको पता होगा गूगल एक बहुत बड़ा ब्रांड है यो कोई भी जानकारी गलत नहीं देता है और यहाँ पर गूगल बाबा ने भी बता दिया है विकीपीडिया के अनुसार इस कॉमेट का परिकरमा काल 1204 दिन का है जिससे हम और्बिट टाइम भी कहते हैं और पिछली बार यहाँ दस मार्च 2017 को सूरी के बहुत करीब से गुजरा था तो दोस्तों आपको पता चल गया होगा अगर हमारी चैनल पर कोई गलत जानकारी नहीं दी जाती है चलिए अब बात करते हैं उस कॉमेट के बारे में जो कल हमारी धर्टी के बहुत करीब से गुजरने वाला है तो दोस्तों आपको बता दे किस दूमकेतु की खोज 17 जनवरी 1786 में की गई थी पिछले बार यह दूमकेतु 10 मार्च 2017 को सूरी के करीब से गुजरा था और दुबारा से यह 25 जून 2020 को यानि कल हमारी धर्टी के बहुत करीब से गुजरने वाला है इस दूमकेतु का ओर्बिट पिरट 1204 दिन का है और इस दूमकेतु का डायमेटर डाय किलोमेटर बड़ा बताया जा रहा है दोस्तों एक्स्ट्रोइड ठोस चट्टान से बने होते हैं और दूमकेतु कई तत्वा से मिलकर बने होते हैं जिन में बर्फ, दूल, मिटी, गैस, कई तत्वा सामिल है और इसकी रफतार बहुत ही जादा तेज होती है जिसके कारण और इसमें मौझूद गैस के कारण इसके पीछे लाखो मिल तक लंबी सफिद लाइन खिच जाती है जिसकी वज़स से इसे पुच्छल तारा भी कहते हैं हमारे शोर मंडल में कई ऐसे दूमकेतु मौझूद है जो नंगी आँखों से भी देखे जा सकते हैं दोस्तो आपकी जानकारी के लिए आपको बता दो दूमकेतु और एक्स्ट्रोइड एक्स्ट्रोइड हमारी दर्ती पर गिरता है तो बहुत ज़ादा तबाई मचा सकता है लेकिन दूमकेतु अगर हमारी दर्ती पर गिरता है तो इससे ज़्यादा नुकसान नहीं होता है क्योंकि दूमकेतु ठोस नहीं होते हैं कल जो कॉमेट हमारी धर्ती के करीब से गुजरने वाला है उसे किसी टेलेस्कॉप की मदद से देखा जा सकता है लेकिन आप निचिनत रहे इस दूंके तुसे हमारी धर्ती को कोई नुकसान नहीं होने वाला अगर आप भी एक स्पेस लवर हो तो दोस्तो एस्टरोइट, एस एन पॉमेट से रिलिक्टेड न्यूज के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकुन को प्रेस करना बिल्कुल न भूले